प्रेगनेंसी में पालक खाने से हो सकती है ये समस्याएँ। पालक को सबसे ज़्यादा हेल्दी हरे पत्तेदार सब्ज़ी में गिना जाता है, जिसमें विटामिन ए, सी से लेकर कैल्शियम, आयरन, फॉलिक एसिड और ढेर सारे माइक्रो न्यूट्रिशंस होते हैं, जो सेहत के लिए बेहद लाभदायक हैं। लेकिन किसी भी चीज़ को खाने की एक लिमिट और सही तरीका होता है। अगर पालक भी संभल कर और सही तरीके से ना खाया तो नुकसान कर सकता है। खासतौर पर प्रेगनेंसी होने पर पालक खाने को लेकर थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत होती है। जाने कब प्रेगनेंसी में पालक खाने से बचें। गर्भावस्था के दौरान पालक खाना बेहद फायदेमंद होता है। इसमें मौजूद फॉलिक एसिड गर्भ में पल रहे बच्चे के विकास के लिए ज़रूरी होता है। फॉलिक एसिड की कमी बच्चे में डिफेक्ट पैदा कर सकती है, इसलिए सारे ज़रूरी न्यूट्रिशंस के साथ ही पालक भी खाना ज़रूरी है। लेकिन दिन भर में केवल आधा कप पालक प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए बहुत है, इससे ज़्यादा पालक नुकसान कर सकता है। प्रेगनेंसी में पालक खाने से हो सकती हैं ये समस्याएँ। प्रेगनेंसी में वैसे तो हर महीने पालक को खा सकते हैं, लेकिन दूसरे और तीसरे ट्राइमेस्टर में पालक खाने से किडनी में पथरी होने का खतरा होता है। इसलिए पालक खाने के बाद पानी ज़्यादा पीने की सलाह दी जाती है। वहीं कई बार ज़्यादा पालक कब्ज की समस्या को बढ़ा देता है। कुछ महिलाओं को पालक ज़्यादा खाने की वजह से सीने में जलन और गैस की समस्या होने लगती है। ऐसे में पालक खाने की मात्रा पर ध्यान दें। पालक में ऐसे गुण होते हैं जो यूरिन को बढ़ाते हैं, यानी कि ड्यूरेटिक फूड्स होते हैं। अगर पालक को ज़्यादा खाया जाए तो इससे बार-बार पेशाब लगने की समस्या हो सकती है। पालक में सेलिसिलेट नाम का तत्व पाया जाता है। अगर इसे गर्भावस्था के आखिरी महीने में खाया जाए तो इससे प्रसव से जुड़ी दिक्कतें होने लगती हैं और होने वाले बच्चे को भी नुकसान होने का डर रहता है।